दोस्तों, अगर आप सिर्फ कॉपी पेस्ट करके YouTube से पैसा कमाना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपकी मेहनत ना हो, आप किसी दूसरे की वीडियोस उठाएं और उसको YouTube में डालें और उसके बदले में आप YouTube से पैसा कमाएं, तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देख लो। आज मैं आपको एक ऐसी टेक्निक बताने वाला हूं, एक ऐसे कंटेंट के बारे में बताने वाला हूं जो आप सिर्फ दूसरों का उठाएंगे और अपने चैनल पर डालेंगे। ना ही आपको Copyright आएगा, ना ही Copyright क्लेम, ना ही आपकी वीडियो ब्लॉक होगी। सिंपल सा आपका चैनल भी मोनेटाइज होगा। साथ में अगर आपका सपना है silver play button, golden play button, आपका वो क्राइटेरिया पूरा होने के बाद आपका वो सपना ही पूरा होगा। आज मैं आपको हर एक चीज़ बताऊं, कौन सी वीडियोस आपने डालनी है, कहां से उठानी है वीडियो, कैसे एडिटिंग करनी है और क्या तरीका अपनाना है कि आपको Copyright नहीं आएगा, क्यों Copyright नहीं आएगा वो भी आपको बताऊंगा, साथ में सब चीज़ के प्रूफ भी दूंगा। सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहूँगा, एक स्क्रीन रिकॉर्डिंग जो बगल में आपको शो होने वाली है। अब यहाँ पर वो स्क्रीन रिकॉर्डिंग शो हो रही होगी। मैं आपको एक चैनल दिखाता हूँ, यहाँ पर ये चैनल देख लीजिए, इनकी वीडियोस में देखिए कितने सारे व्यूज़ आते हैं और इनकी पॉपुलर वीडियोस दिखाऊं तो यहाँ पर 224 मिलियन गई है ये वीडियो। ऐसे चैनल आपने बहुत सारे देखे होंगे। इनकी एक वीडियो हम प्ले करके आपको दिखाई देता हूँ, जैसे ये वाली वीडियो,
इंसान अपनी जिंदगी और मौत से लड़ा। सबसे पहले इस आदमी के पैर में एक बड़ा सा लोहे का चैन लगाकर लॉक कर दिया जाता है और इनके हाथों को भी लॉक कर दिया जाता है और पानी से भरा एक बड़ा सा टैंक के अंदर यह इंसान चला जाता है और टैंक को पूरे पानी से भरकर पूरे चार तालों से लॉक कर दिया जाता है और इस बंदे को अपने पैर और हाथ का लॉक खोलकर बाहर लगे चार लॉक को खोलना होता है। लेकिन सबसे ज्यादा हैरान कर देने वाली बात यह थी कि इनको लॉक चाबी से नहीं बल्कि अपने हाथों की उंगली का इस्तेमाल करके खोलना था, जिसको देख वहाँ बैठे जज और लोगों ने अपनी सांसें दबा ली थी और ये इंसान लॉक खोलना स्टार्ट करता है। सबसे पहले वे अपने हाथों का लॉक खोलता है और उसके बाद वह अपने पैर में लगे लोहे के चैन का लॉक भी खोल लेता है और उसके बाद इनको बाहर लगे चारों लॉक को खोलना होता है, जो कि काफी मुश्किल था। ये इंसान बाहर का लॉक खोलना स्टार्ट करता है। सबसे पहले वह पहला लॉक खोलता है और उसके बाद वह दूसरा लॉक भी खोल लेता है, लेकिन तीसरा लॉक खोलने में उनको बहुत परेशानी होती है, पर अंत में वह तीसरा लॉक को भी खोल लेता है और वह इस एक्ट को बिना सांस लिए और बिना देखे दो मिनट बीस सेकंड में कर लेता है।
ये देखो जो वीडियो मैंने अभी आपको दिखाई ना, ये सिर्फ टाइम पास के लिए नहीं दिखाई। ये वीडियो, ऐसी ही वीडियो आपने बहुत सारी YouTube के अंदर देखी होगी और आज तक आपने समझा नहीं होगा कि इस वीडियो से ये लोग पैसा भी कमा रहे हैं और ये चीज़ मोनेटाइज भी होता है।
दोस्तों करीब पाँच।
कैसे होता है सब कुछ बताऊंगा, ऐसा ही वीडियो आपने ही बनाना है। अब आप लोगों के दिमाग में 10 सवाल पैदा हो रहे होंगे कि भैया हम वीडियो कहाँ से उठाएंगे, कहाँ से वीडियो उठाएंगे, कहाँ से डाउनलोड करेंगे, किस वीडियो पे एडिटिंग करेंगे और एडिटिंग कैसे करेंगे, Copyright से कैसे बचेंगे, सब कुछ बताऊंगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक बात बोलना चाहूंगा, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले जो आपके दिमाग में सवाल आ रहा होगा कि आप इस वीडियो को कहाँ से उठाएंगे। देखो इतना तो कंफर्म है कि आप समझिए किस टाइप की वीडियो बनानी है, आपने शॉर्ट्स बनानी है और इसी में ज़्यादा अर्निंग के लिए आपने लॉन्ग वीडियो भी बनानी है। वो कैसे बनानी है वो आगे आपको समझ में आएगा। सबसे पहले आप लोगों के फ़ोन में इंस्टाग्राम, फेसबुक, यूट्यूब ये तीनों चीज़ आपके फ़ोन में होंगी। आपने सबसे पहले जाना है फेसबुक के अंदर। फेसबुक के अंदर जाएंगे, मैं इस वीडियो को यहाँ पर म्यूट कर रहा हूँ और यहाँ पर देखो मैंने क्या लिखा, फनी शॉर्ट्स। आप जाएंगे अपने शॉर्ट्स के शॉर्ट्स के अंदर, जैसे ये रील्स के अंदर जाए फेसबुक में। अब यहाँ पर आपने सर्च करना है फनी वीडियो या फनी शॉर्ट्स। आप ये लिखेंगे, आपको बहुत सारी वीडियोस आएंगी। आपने इन वीडियोस को डाउनलोड करना है मेरे भाई। जैसे आप उस वीडियो को डाउनलोड करेंगे जिसके वो वॉइस ओवर कर सकते हैं। अब जैसे ये वाली वीडियो, इसमें बंदा डांस कर रहा है, आप इसमें क्या वॉइस ओवर कर सकते हैं, कुछ भी नहीं, तो आपने इसको हटा देना है। अब यहाँ पर देखो, अगर आपने कोई और वीडियो देखनी, जैसे कि ये बंदा ये गधे बैठ रहा है, तो इसके ऊपर आप वॉइस ओवर कर सकते हैं। ऐसी वीडियो आपने यहाँ से उठा लेनी है। और दूसरी चीज़ आप यहाँ पर सर्च कर सकते हैं सीसीटीवी फुटेज, आप ये लिखेंगे तो आपके सामने बहुत सारी सीसीटीवी की फुटेज आएंगी। अब इनमें से आपने जिसमें क्राइम सीन ना हो, आपने उस टाइप की वीडियोस को उठा लेना है, डाउनलोड करना है। डाउनलोड कहाँ से करेंगे ये मैं आपको यहाँ पर नहीं बोल सकता। सिंपल है, जो चीज़ आपको मेरे सवाल है ये डाउनलोड कहाँ से करें, सिंपल सा आप गूगल में सर्च करो, आपको जवाब मिल जाएगा। आपने इस वीडियो डाउनलोड करना है। फिर भी आपको लगता है कि और वीडियोस आपको चाहिए तो कहाँ से, जो शॉर्ट्स मैंने अभी तक आपको यूट्यूब में दिखाई, ऐसी शॉर्ट्स आपने भी देखी होंगी, उनको डाउनलोड कर लेना। अब देखो जो शॉर्ट्स आप यूट्यूब से उठा रहे हैं या कहीं से भी उठा रहे हैं, वो शॉर्ट्स किसी की अपनी तो है नहीं, वो भी उसके ऊपर रिएक्शन कर रहे हैं, आपने वही काम करना है। आप लोग दिन भर में इंस्टाग्राम फेसबुक चलाते रहते हैं, आपको कोई ना कोई ऐसे शॉर्ट्स जिसमें आपको किसी अच्छा काम करते हुए एक शॉर्ट स्टोरी टाइप की वीडियोस मिल जाए, जिसमें आप एक स्टोरी समझाने को आपको मिल जानी चाहिए, या कोई बंदा अच्छा काम कर रहा है, किसी की हेल्प कर दी, कोई बुरा काम कर दिया, कुछ भी कर दिया, एक छोटी स्टोरी टाइप की शॉर्ट्स स्टोरी, आप वही चीज़ गूगल में सर्च कर लीजिए, वही चीज़ आप फेसबुक में सर्च कर लीजिए, वही चीज़ आप यूट्यूब में सर्च कर लीजिए। मैं खुल के यहाँ पर नहीं बता सकता क्योंकि यूट्यूब की कम्युनिटी गाइडलाइन के खिलाफ है, इसलिए मैं खुल के नहीं बोल पा रहा हूँ, लेकिन जो चीज़ मैं बोलना चाह रहा हूँ आप समझ गए होंगे। जिस टाइप की शॉर्ट्स मैंने आपको दिखाई, इसी टाइप की शॉर्ट्स आप भी देखते होंगे, उसी को आपने गूगल, फेसबुक, यूट्यूब, इंस्टाग्राम वहाँ से डाउनलोड कर लेना। अब मैं आपको एक एग्जाम्पल लेके दिखाता हूँ। मैंने एक वीडियो डाउनलोड करी और उसको हम एडिट मारेंगे और उसके बाद बताएंगे आपने इसमें कैसे काम करना है, कैसे भी कॉपीराइट ना आए और कैसे आप इसको एक परफेक्ट वीडियो बना सकते हैं। आपके पास कोई भी एडिटिंग की एप्लीकेशन हो आप उसका यूज कर सकते हैं, चाहे काइन मास्टर हो, इनशॉट हो, कोई भी हो। मैं किसी भी एक एप्लीकेशन को रिकमेंड नहीं करूंगा, लेकिन मैं यहाँ पर यूज करूँ काइन मास्टर, तो आप भी काइन मास्टर का अगर है तो उसको यूज कर लेना, क्योंकि जो स्टेप मैं बताऊंगा आप भी वही स्टेप करेंगे तो आपको समझने में आसानी होगी, नहीं तो यही स्टेप आपको हर एप्लीकेशन के अंदर मिल जाएंगे।
अब यहाँ पर आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग शो हो गई। हम जाएं काइन मास्टर के अंदर, यहाँ से क्रिएट में क्लिक करा और यहाँ से हमने टिकटॉक वाला रेशियो यानी शॉर्ट्स वाला रेशियो लेना है। सबसे पहले आपने शॉर्ट्स के ऊपर काम करना है, उसके बाद ही लॉन्ग वीडियो में काम करेंगे। देखो सबसे पहले आप चैनल ग्रो करेंगे, उसके बाद ही आप अर्निंग के ऊपर ध्यान देंगे। और शॉर्ट्स से भी आपको अर्निंग होगी, जब मिलियन में वीडियोस जाएंगी तो अर्निंग होगी आपकी, ठीक है। क्रिएट में क्लिक करेंगे। अब यहाँ से देखो आपने वो वीडियो उठानी है जो आपने डाउनलोड करी, ठीक है। कहीं की कहीं से ह्यूमैनिटी वाली वीडियो, हेल्पिंग वाली वीडियो, किसी का कोई गलत व्यवहार हो रहा है उसकी वीडियो आपने इंस्टाग्राम में देखा होगा, फेसबुक में देखा होगा, वहाँ पर माँ बाप की बेइज्जती कर दे रहे हैं, उस पर लेसन सीखने को मिलता है, किसी के साथ धोखा कर देते हैं, कुछ भी कर देते हैं, इस तरह की वीडियो आप देखते हैं ना, वो वीडियो उठा लेंगे। सबसे पहले आपने इस वीडियो को उठाने से पहले आपने सबसे पहले बैकग्राउंड में कुछ भी एक ब्लैंक बैकग्राउंड ले लेना है। जैसे हम ले लेते हैं यहाँ से इमेज में ब्लैक एक इमेज ले लेते हैं, ठीक है, ब्लैक इमेज ले लीजिए। अब इस इमेज को आप थोड़ा सा बड़ा करके इतना रख लीजिए कि आपका एक मिनट की वीडियो आपकी लगभग लगभग उतनी बन जाएगी, क्योंकि एक मिनट से कम की ही वीडियो आप शॉर्ट्स में डाल सकते हैं। उसके बाद लेयर में जाएंगे, अब मीडिया में जाएंगे, अब वो वीडियो जो आप डाउनलोड करी थी अभी वो लेंगे, ठीक है, वो वीडियो ले ली। अब इस वीडियो को आपने थोड़ा सा क्या करना है, क्रॉप करना है, वो हिस्सा क्रॉप करना है जहाँ पर दूसरों का लिखा हुआ या दूसरों का लोगो वो चीज़ आ रहा हो, वो चीज़ आपने क्रॉप करनी है। और इस वीडियो को आपने उठा करके लगा देनी है यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर लगा देनी है। अब यहाँ पर देखो ऊपर से फिर भी लोगो रह रहा है, हम इस लोगो को भी हम हटा सकते हैं, नहीं तो आप इसके ऊपर एक ब्लर लगा सकते हैं। जैसे हम इफेक्ट में गए और यहाँ से ब्लर ले करके हमने इस ब्लर को हम छोटा करके और उसके ऊपर यहाँ पर लगा देते हैं, ठीक है। और ब्लर का रेडियस कर दें थोड़ा सा, इसकी स्ट्रेंथ को बढ़ा लेते हैं और इस ब्लर को हम पूरा एंड तक खींच ले जितनी हमारी वीडियो क्लिप है, ठीक है। वीडियो क्लिप यहीं तक ही है, फिलहाल हम यहीं तक ही काम करेंगे। अब यहाँ पर देखो आपने क्या करना है, आपने सिंपल सा इस वीडियो को ऊपर ले लेना, नीचे का एरिया अब आपका खाली हो चुका है। अब इस नीचे के एरिया में आप क्या करेंगे, यहीं पर आप मेन गेम खेलेंगे। कौन सा गेम खेलेंगे, देखो यहाँ पर दो तरीके से आप काम कर सकते हैं। सबसे पहला आप फेस कैम, दूसरा विदाउट फेस, या तो चेहरा दिखा करके कर सकते हैं या बिना चेहरा दिखाए। अब दोनों के फायदे और नुकसान मैं बता दूं। देखो चेहरा दिखा कर करेंगे तो आपका ब्रांड वैल्यू बनेगी, चेहरा फेस वैल्यू बनेगी, आपको लोग पहचानेंगे, जानेंगे, और यूट्यूब की नज़र में आपको कोई भी गलत काम नहीं कह सकता आपको कि आप गलत काम करें, किसी का कॉपी पेस्ट करें, कोई नहीं कह सकता, ठीक है। ये फायदे रहेंगे चेहरा दिखा करके। बिना चेहरा दिखाए फायदा आपको इतना है कि आपको चेहरा नहीं दिखाना है, सिर्फ आपकी आवाज़ से ही काम चल जाएगा। बट उसमें आपको ऐसा नहीं कि यूट्यूब की नज़र में आप गलत काम कर रहे हैं। बट क्या है, अगर हम दोनों को कंपेयर करें तो जो जहाँ पर चेहरा दिखा रहे हैं वो आपको ज़्यादा बेस्ट रहता है। अगर आप चेहरा दिखा सकते हैं तो आपने इसके बाद एक वीडियो शूट करनी है जो आप आगे मैं आपको बताऊंगा वही वीडियो आपने शूट करनी है, वो दोनों के लिए सेम चीज बताऊंगा। जो चेहरा ना दिखाना चाहे वो वॉइस ओवर करेंगे, जो चेहरा दिखाना चाहते हैं वो वॉइस ओवर की जगह में वीडियो ही शूट कर लेंगे, ठीक है। ठीक है, अगर चेहरा दिखाना तो इस वीडियो क्लिप को ऊपर रखेंगे, नीचे आपकी चेहरे वाली वीडियो आएगी। चेहरा नहीं दिखाना तो इस वीडियो क्लिप को सेंटर में रख देंगे, ठीक है, सेंटर में रख देंगे। अब इसके बाद आपने इसमें वॉइस डालनी है। वॉइस डालने के लिए जो बिना चेहरा दिखाई करना चाहते हैं वो तो यहीं पर से सीधे रिकॉर्डिंग ऑन करेंगे और यहाँ से बोलना स्टार्ट करेंगे और जो मैं बताऊंगा वो बोलेंगे यहाँ पर, उनकी सीधे वीडियो यहाँ पर बन गई। अब जो लोग चेहरा दिखाना चाहते हैं उन्होंने बैक मारना है और अपने फ़ोन के कैमरे के सामने आना है, कैमरे को लेना है और यहाँ से फ्रंट कैमरा ऑन कर लेना है अपना, और उसके बाद यहाँ से बोलना स्टार्ट करना है। यहाँ से बोलना स्टार्ट करके कैमरे को ऐसे सामने ले लेंगे और कैमरे में देख करके बोलेंगे जो वीडियो में घट रहा है, जो वीडियो में हो रहा है, वही आपने वॉइस ओवर करना है। जैसे अब मैं आपको करके दिखा रहा हूँ, मैं यहाँ पर मोस्टली अभी उन लोगों के लिए वीडियो बना रहा हूँ जो चेहरा ना दिखाना चाहें। अगर आप चेहरा दिखा सकते हैं तो आपने सिंपल सा ये स्टेप फॉलो करनी है, वीडियो शूट करनी है। अब देखो, सबसे पहले उसके लिए आपको एक बार वीडियो देखनी पड़ेगी, वीडियो के अंदर हुआ क्या। देखो हम पहले वीडियो देखते हैं, तो यहाँ पर अभी क्या कर रहे हैं, हमने इस वीडियो का वॉइस को कर लेंगे म्यूट, ठीक है, इसकी जो ओरिजिनल वॉइस है उसको म्यूट कर लेते हैं और उसका वीडियो देखते हैं। तो वीडियो में हम देख रहे हैं कि एक जानवर का बच्चा नदी में गिर चुका है, अब वो बह रहा है। अभी हम सिर्फ समझ रहे हैं वीडियो का, अभी वॉइस ओवर नहीं कर रहे हैं, सिर्फ समझ रहे हैं। अब यहाँ पर हमने क्या होगा वो हम आगे देखेंगे, तो बहुत आगे चले गया। अब यहाँ पर तो मुझे लगता है कि यहाँ पर कोई इसकी हेल्प करेगा, ये हेल्पिंग वाली वीडियो है। तो ऐसी ही आपने वीडियो ढूंढनी है जहाँ पर हेल्पिंग वाली हो, इस टाइप की हो, ठीक है। एक बंदा आया एकदम कूदते हुए और उसने वो जानवर को बचाने के लिए आया, मेरे ख्याल से। देखो यहाँ पर जानवर को बचाने के लिए आया और इसने जानवर को उठा करके यहाँ पर देखो पार निकाला है। अब आप समझ गए वीडियो कैसी है। यहाँ पर वीडियो का सारांश ये है कि एक जानवर नदी में गिरा और एक आदमी आया और उसने बचाया। अब इसका वॉइस ओवर करेंगे, जो चेहरा दिखाना चाहते हो कैमरे के सामने सेम शब्द बोलेंगे। अब जो शब्द मैं बोल रहा हूँ यही हर वीडियो में नहीं बोलेंगे, वीडियो के हिसाब से बोलना है कि जो वीडियो में घट रहा है वो चीज़ बोलना है। रिकॉर्डिंग में जाते हैं, अब यहाँ से स्टार्ट में क्लिक करते हैं और यहाँ से हम जो बोलते हैं, देखिए दोस्तों यहाँ पर वीडियो में आप देख सकते हैं कि एक गाय का बछड़ा नदी में गिर चुका है। नदी में बहुत तेज पानी का उफान चल रहा था और उस बहाव में ये बछड़ा ही बहता गया। इसको बचाने वाला कोई नहीं था, ये हाथ पैर मदद की गुहार लगा रहा था, कोई भी इसको बचा नहीं पा रहा था। लेकिन अचानक कहते नहीं भगवान होते हैं, एक आदमी फरिश्ता बन के आया और इस बछड़े को पकड़ा और जैसे तैसे अपनी जान की बाजी लगा करके इसने इस बछड़े को ऊपर निकालने की कोशिश करी। स्टार्टिंग में तो ये हारता रहा, नहीं हो पाया इससे, लेकिन इसने हार नहीं मानी और जी जान लगा के लोगों की मदद से ये बछड़े को बाहर निकाला है। इसकी मेहनत के लिए एक लाइक तो बनता है मेरे दोस्त।
सिंपल सा आपने ये वॉइस रिकॉर्ड कर ली। अब हम वीडियो को एक बार देखते क्या वीडियो बनी है, ठीक है।
तो यहाँ पर वीडियो में आप देख सकते हैं कि एक गाय का बछड़ा नदी में गिर चुका है। नदी में बहुत तेज पानी का उफान चल रहा था और उस बहाव में ये बछड़ा ही बहता गया। इस।
ज़्यादा दिखाने की जरूरत नहीं, आप समझ गए, ठीक है। अब हमने वो स्टोरी जो यहाँ घट रही थी हमने मुंह से एक्सप्लेन कर दी। अब इतना ही नहीं, देखो सबसे पहले तो हमारे ब्लर जो है नीचे सरक गया, ऊपर सरक गया, हम ब्लर को नीचे लाते हैं क्योंकि ब्लर हमने सिर्फ ये लोगो हटाने के लिए लगा रखा है, ठीक है। अब इसके बाद आपका काम यहाँ पर ख़त्म नहीं हुआ, आपने एक टैक्स से लगाना है। कौन सा टैक्स? सबसे पहले लेयर में जाएंगे, मीडिया में जाएंगे, यहाँ से इमेज में जाएंगे और यहाँ से एक येलो इमेज ले लेंगे। येलो इमेज ही ज़रूरी नहीं है, आप कोई भी इमेज ले सकते हैं, लेकिन येलो इमेज जो है थोड़ा सा दिखने में अच्छी लगती है, इसलिए हम येलो यहाँ पर ले रहे हैं, ठीक है। इसको हम थोड़ा सा ऐसे घुमाएंगे और यहाँ पर ही आया और इसको थोड़ा सा क्रॉप कर लेंगे। क्रॉप कैसे? ऐसे कर लेंगे, ठीक है, इतना कर लेंगे और इसको हम उठा के लगा देंगे इस वीडियो के ऊपर, ठीक है। यहाँ पर हमने लगा दिया, कहीं पर भी लगा सकते हैं अपनी इच्छा अनुसार। अब यहाँ पर आप ऊपर कुछ भी लिख सकते हैं, जैसे आप लिख सकते हैं यहाँ पर टेक्स्ट में जाएंगे, वीडियो को पूरा देखो ये क्या हुआ, और उसके बाद एक चौंकने वाली इमोजी, इस टाइप का आप लगा करके ऊपर यहाँ पर लिख दो, ठीक है। कलर कर दो ब्लैक। अब देखो यहाँ पर तो मैंने एक सिंपल आपको दिखाने के लिए लगा दिया कि वीडियो पूरा तो क्या हुआ है यहाँ पर, तो ये आप लिख देंगे यहाँ पर, यहाँ पर लिख सकते हैं आप इंसानियत अभी भी जिंदा है, इस टाइप का कुछ भी आप लिख सकते हैं। ये टेक्स्ट का पूरा शुरू से लास्ट तक कर देना, इंसानियत अभी भी जिंदा है, इस टाइप का कोई भी शब्द आप लगा सकते हैं। ऊपर नीचे दोनों साइड लिखना है, आधा ऊपर लिखना है, आधा सेम ऐसा ही नीचे भी लिख देना, ठीक है। जैसे यहाँ पर हम करके दिखाते हैं आपको, इसको ही डुप्लीकेट कर लेते हैं और इसको लगा देते हैं नीचे यहाँ पर, ठीक है। आप यहाँ पर टैक्स में जाते हैं, यहाँ पर लिख देते हैं इंसानियत अभी भी जिंदा है, ये लिखा हमने। इस टैक्स को बड़ा लगाना है, इसे मोटा पतला अपने हिसाब से कर लेना जैसे आपको अच्छा लगता है। अब यूट्यूबर बनना तो इतना दिमाग आपको लगाना पड़ेगा मेरे भाई कि कहाँ मोटा शब्द करना, कहाँ पतला शब्द करना, कौन सा कलर लगाना, ये चीज़, ठीक है। अब इतना कर लेंगे। अब यहाँ पर अब आपका मैंने जो चीज़ बताया ना ये सिर्फ बेसिक था, मेन खेल अब स्टार्ट होता है। अभी तक आपने सिर्फ ऊपर से लेयर में एडिटिंग करके इस वीडियो के अंदर कुछ नहीं कर रखा आपने, तो आपने वीडियो में क्लिक करना है। सबसे पहले तो आपने इसको कर देना है मिरर इफेक्ट में डाल देंगे, यानी इसे पलट देंगे। मेरे काइन मास्टर में वो ऑप्शन नहीं आ रहा है, आपके एडिटिंग एप्लीकेशन में आएगा, आप इसे मिरर इफेक्ट में डालेंगे और उसके बाद आप जाएंगे इसमें फिल्टर में, फिल्टर में जाएंगे और इसका थोड़ा सा आप कलर चेंज कर देंगे, यानी कि आप कोई सा और कलर ले लेंगे, जैसे आप ये वाला कलर ले लेते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं, ठीक है। आपने ये ले लिया। अब इसके बाद आपकी जितनी वीडियो है उतनी वीडियो लेंगे, ऊपर का जो आपने ब्लैक, ब्लैक इमेज ली थी उसको कट कर देंगे। आपकी वीडियो यहाँ से तैयार है। इसके बाद आप इसे एक्सपोर्ट करेंगे और हाई रेजोल्यूशन में इसको कर देंगे सेव, सेव कर देंगे। आपकी वीडियो तैयार है। अब इस वीडियो को आपने डाल देना है यूट्यूब के अंदर। अब आप लोग बोलेंगे भैया इसमें तो मिल जाएगा हमें Copyright, क्यों दिमाग में ये सवाल आया कि दूसरा कंटेंट यूज कर रहे हैं। नहीं भैया मेरे भाई, Copyright नहीं आएगा। यूट्यूब की फेयर पॉलिसी क्या कहती है पहले आप उसको समझो तो सही। आप दूसरों का कंटेंट यूज कर सकते हैं फेयर यूज के लिए। अगर आप उसमें रिएक्शन कर रहे हैं, अपनी कोई वैल्यू प्रोवाइड करा रहे हैं तो कोई गलत बात नहीं है। इसलिए मैंने कहा था फेस कैम करेंगे तो आपकी वैल्यू ज़्यादा ऐड हो जाएगी। वॉइस ओवर में सिर्फ आपकी आवाज़ आ रही है, लेकिन फेस कैम में आपका चेहरा भी आएगा। आपको लग रहा होगा नहीं भाई तू झूठ बोल रहा है, ऐसा कहाँ होता है भाई, दूसरा कंटेंट तो है। मैं आपको एक एग्जांपल दिखाता हूँ एक बहुत बड़े चैनल का, मैं कहूँ छोटे मोटे चैनल का एग्जांपल भी दिखाता हूँ। आप ये चीज़ अपने फ़ोन में खुद सर्च करके भी देख सकते हैं। यहाँ पर स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन हो रही है। अब यहाँ पर सर्च करिए आप हिंदी, सॉरी मैंने ये हिंदी फॉन्ट में आ गया, इसे इंग्लिश में लिखना है, हिंदी काउंटडाउन। ये चैनल आपने कहीं ना कहीं देखा होगा, देखा है। देखो 10 मिलियन सब्सक्राइबर हैं इस भाई के, और इस चैनल की कोई भी वीडियो देख लो, कहीं पर भी चेहरा नहीं है, कहीं पर कुछ नहीं है, सिर्फ बैकग्राउंड म्यूजिक है। मैं वो चीज़ बोलना भूल गया था, उस वीडियो के अंदर आपने बैकग्राउंड म्यूजिक भी ऐड करना है, नॉन Copyright. वो आप यूट्यूब में सर्च करेंगे नॉन Copyright बैकग्राउंड म्यूजिक, आपको वहां से मिल जाएगा। डाउनलोड कैसे करना है वो पहले आपको बता चुका हूँ मैं, ठीक है। अब इस भाई कोई भी वीडियो देख लो, देखो यहाँ पर देखो क्या है इस भाई में, सिर्फ एडिटिंग कर रखी है, कुछ शब्द लिख दिए इनने, लेकिन इसका चेहरा कहीं पर भी नहीं है। यहाँ पर सिर्फ देखो ये भाई देखो सिर्फ वीडियो दिखा रहा है, और ये कैच ऑन कैमरा, यानी कैमरे में कैच हुई अच्छी अच्छी फुटेज, बुरी बुरी फुटेज, डरावनी, हानिकारक, सब टाइप के दिखा रहे हैं ना। इस टाइप की वीडियोस देखो। अगर आप सिर्फ इस भाई की एक वीडियो उठाते हैं, एक वीडियो 18 मिनट की, 18 मिनट की वीडियो के अंदर 10 से 15 वीडियो क्लिप होंगे, जो शॉर्ट्स क्लिप होंगी, सिर्फ उनको भी आप क्लिप को कट कर करके आप बना लेंगे ना वीडियो, आपकी वीडियो बन जाएगी। ये भाई ने खुद की वीडियो तो है नहीं कैमरे की, ये भी कहीं डाउनलोड कर रहे हैं, तो यही चीज़ आप भी कर सकते हैं। वही क्लिप को आप बता सकते हैं। और जो क्लिप यहाँ देख रहे हैं ये वॉइस ओवर, ये भी वही काम कर रहे हैं, ये लॉन्ग वीडियो कर रहे हैं, आपने वही चीज़ शॉर्ट्स वीडियो में करना है। अब वही काम धीरे धीरे करके, करके आप लॉन्ग वीडियो में लाएंगे और इस भाई का ऐसा कंटेंट बना लेंगे। यानी कि अगर जो आप शॉर्ट्स में स्टोरी बता रहे थे वही आपने 4-5 स्टोरी ऐड करके एक लॉन्ग वीडियो बना देनी है और उसको अपलोड कर देनी है, बस, ज़्यादा मेहनत काम नहीं है। तो इस तरीके से आप काम करते हैं तो आप अपने चैनल को बहुत आगे तक ग्रो कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए लाइक कमेंट शेयर कर देना, इंस्टाग्राम में फॉलो कर लेना। मैं मिलूंगा किसी और नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय उत्तराखंड।